बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने मंगलवार को राष्ट्रीय महासचिवों के साथ बैठक की। राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक से पहले इसमें कई मसलों पर चर्चा हुई। राष्ट्रीय कार्यकारिणी की दो दिवसीय बैठक 16-17 जनवरी को होनी है और बता दें, राष्ट्रीय महासचिवों के साथ बैठक में नड्डा ने आगामी विधानसभा चुनावों को लेकर मंथन किया। नमस्कार, मैं हूं ईशा खान और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम। भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक से पहले मंगलवार को पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने राष्ट्रीय महासचिवों के साथ बैठक की। इसमें आगामी विधानसभा चुनावों को लोकसभा प्रवास कार्यक्रम सहित कई अन्य मुद्दों पर मंथन किया गया। पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सौदान सिंह भी इस बैठक में मौजूद थे। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक बैठक में 2024 के लोकसभा चुनावों और आगामी विधानसभा चुनावों के मद्देनजर बूथ को सशक्त करने, वरिष्ठ नेताओं के लोकसभा प्रवास कार्यक्रम और भारत की अध्यक्षता में होने वाले जी ट्वेंटी सम्मेलन से आमजन को जोड़ने के बारे में विस्तार से चर्चा हुई। लोकसभा प्रवास कार्यक्रम का उद्देश्य बीजेपी ने चिन्हित कर उन 160 सीट पर बेहतर प्रदर्शन करना है, जिन पर उसका प्रदर्शन परंपरागत रूप से अच्छा नहीं रहा। बैठक में मौजूद एक नेता ने बताया कि दिल्ली में 16-17 जनवरी को होने वाली राष्ट्रीय कार्यकारिणी की दो दिवसीय बैठक की तैयारियों के बारे में विस्तार से चर्चा हुई है और सूत्रों ने यह भी बताया कि महासचिवों की बैठक में कार्यकारिणी स्थल और इससे जुड़ी व्यवस्थाओं के बारे में चर्चा की गई। साथ ही कार्यकारिणी के एजेंडे पर भी चर्चा हुई। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक महासचिवों के साथ बैठक में नड्डा ने जी ट्वेंटी पर खासा जोर दिया और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान के मुताबिक इससे जुड़े कार्यक्रम में आम लोगों की ज्यादा से ज्यादा भागीदारी सुनिश्चित करने पर जोर दिया गया। सूत्रों के मुताबिक भाजपा उपाध्यक्ष बैजयंत जय पांडा जी ट्वेंटी से संबंधित संगठनात्मक कवायदों का समन्वय करेंगे और भारत ने सितंबर में होने वाले जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन से पहले शहरों में करीब 200 कार्यक्रमों की योजना बनाई है। आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।